Assalamu alaikum dear students. I am your English teacher Azhara ma'am. I hope you all are good. Today our topic is my home. आप सबको पता होगा हमने U one and U two complete किया है। सो, आज हम पढ़ेंगे टर्म फर्स्ट का unit number third my home. ये एक पोइम है, इसको लिखा है किसने? हेनरी हेल, हेलम ट्वीडी ने। बुक्स तो सबके पास होगी, सामने रखना और पेज नंबर 48 निकालना। सो, अब हम पढ़ेंगे my home. Of all the houses in the world, the one that I love the best is that in which I wake and play and lay me down to rest. दुनिया में कितने भी सारे घर हो, पर वो घर सबसे अच्छा है जहाँ मैं रोज़ सुबह सो के उठता हूँ, खेलता हूँ और जब थक जाता हूँ फिर जाके लेट जाता हूँ। Of all the houses in the world, the one that I love the best. दुनिया में कितने भी सारे घर हो, पर वो घर सबसे अच्छा है। Is that in which I wake and play and lay me down to rest. जहाँ मैं रोज़ सुबह सो के उठता हूँ, खेलता हूँ और जब थक जाता हूँ फिर जाके दोबारा लेट जाता हूँ। Next stanza. My father built it by his toil, my mother makes it home. You cannot find a happier place, no matter where you roam. My father built it by his toil, my mother makes it home. मेरे बाप ने अपनी कड़ी मेहनत से बनाया है। टॉयल का मतलब हुआ हार्ड वर्क, मेहनत करना। और साथ साथ मेरी मदर ने उसे पूरी तरह से इसको घर बनाया है। और मैं दुनिया में कहीं भी घूमाऊँ, कितनी भी जगह घूमाऊँ, मेरे घर जैसा जहाँ सब खुशियाँ है कहीं और नहीं मिल सकती। No matter where you roam, कहीं भी घुमाओ, you can not find a happier place. घर घर जैसा जहाँ सब खुशियाँ है वहाँ कहीं और नहीं मिल सकती। Next, the rooms are clear and bright and fair with pictures, books and toys. The rooms are clear and bright and fair. जो मेरे घर के कमरे हैं वो बहुत साफ है, चमकदार है एंड ब्यूटीफुल है, फेयर खूबसूरत है। With pictures, books and toys. और वहाँ पे पिक्चर्स लगे हैं खेलने के लिए, टॉयज़ हैं, खिलौने हैं। टॉयज़ का मतलब हुआ खिलौने। बुक्स है पढ़ने के लिए। And foods and clothes and beds and chairs. जैसा खाना चाहो वैसे माँ बनाती है, अच्छे कपड़े पहनते हैं। मेरे पास अपना बेड है, चेयर्स है। For all us boys and girls, चाहे हम लड़के हो या लड़कियाँ, हमारे लिए हर किस्म की चीज़ें मौजूद हैं। So full of joy and joy it is, so safe and bright and warm. I would not go far from it lest I should come to harm. इस घर में बहुत प्यार है। So full of joy and joy it is, बहुत खुशियाँ हैं वहाँ अपने घर में बहुत सेफ, सेफ का मतलब हुआ जहाँ पे कोई खतरा ना हो, सेफ महसूस करता हूँ।
अपने ही घर में अलग सी सेफ्टी महसूस होती है और मैं अपने इस घर को तब तक छोड़कर दूर नहीं जाना चाहूँगा जब तक मुझे कोई ऐसी वजह ना हो जाए, कोई नुकसान ना हो जाए जिसके लिए मुझे ये घर छोड़ना पड़े। नहीं तो पूरी दुनिया में जो सबसे खुश जगह रहने वाली है वो मेरा अपना घर है। I would not go far from it. मैं अपने घर, मैं अपने इस घर को तब तक छोड़कर दूर नहीं जाना चाहूँगा जब तक मुझे ऐसी कोई वजह ना हो जाए, कोई नुकसान ना हो जाए। Lest I should come to harm, जिसके लिए मुझे ये घर छोड़ना पड़े। नहीं तो पूरी दुनिया में सबसे खुश जगह रहने वाली वो मेरा अपना घर है। ओके स्टूडेंट्स, सबको समझ आया? ओके, अब हम पढ़ेंगे क्वेश्चंस। क्वेश्चन नंबर वन है, What does the child do in his house? वो अपने घर में क्या करता है? The child plays and wakes in his house. खेलता है, सुबह उठता है अपने घर में। The child plays and wakes in his house. Next question, what does the father and mother do to make the house a happier place? What does the father, father and mother do to make the house a happier place? Father and mother ने क्या किया इस घर को हैप्पियर प्लेस बनाने के लिए? The father build it by his toil. बाप ने, मेरे फादर ने मेहनत की, कड़ी मेहनत की। And mother makes it home. और मेरी माँ ने इसे पूरी तरह से घर बनाया है। Next question, who lives in the house? Who lives in the house? Only girls, only boys और बोथ? इसको आएगा both, both girls and boys. Next question, name five things that you can find in your house. उन पांच चीज़ों का नाम लिखो जो अपने घर में देखे हैं। पिक्चर्स हैं, टॉयज हैं, बेड्स हैं, chairs and books. Okay, now अब है fun with words. Match the words of A to their meaning in B. A को बी के साथ मिलाओ। टॉयल, टॉयल का मतलब हुआ कड़ी मेहनत, हार्ड वर्क। इसमें देखो हार्ड वर्क है कहीं पे, हाँ ये इसको नंबरिंग लिखो वन। ओके, नेक्स्ट है happier, away from harm, giving a feeling of love, in case, in case go from one place to another, full of joy and fun. Happier, full of joy and fun, इसको नंबर टू लिखो। फिर है रोम। रोम का मतलब है एक जगह से दूसरी जगह जाना। यहाँ पे है कहीं पे go from one place to another, इसको लिखो थ्री। सेफ, सेफ क्या हुआ? सेफ जहाँ पे कोई खतरा ना हो। सेफ को आएगा अवे फ्रॉम हार्म, क्या आएगा? Away from harm. Four. Warm, warm का मतलब हुआ giving a feeling of love. Fifth and last है लेस्ट इन केस।
अगर खुदा ना खास्ता, लेस्ट इन केस। फिर है fill in the blanks with the opposites of underlined words, the words that you must use in the box below. इनके अपोजिट लिखने हैं या इसमें फिल करने हैं। पहला सेफ, फिर है bright, toilet, built, clean. Those lazy people did nothing while my father dash dash on. Lazy, उसको अपोजिट क्या आएगा? लेजी को सुस्त, जो कभी मेहनत नहीं करता हो। इसको आएगा my father, while my father, इसको आएगा टॉयलेट, हार्ड वर्क, कड़ी मेहनत। I hate dirty places, I hate dirty places so I keep my room. Dirty को अपोजिट क्या आएगा इनमें से? सेफ, ब्राइट, टॉयलेट, बिल्ट क्या आएगा? क्लीन। क्या आएगा? So I so I keep my room clean. The dark clouds passed away and it was dash dash sunshine. Dark, dark को अपोजिट इनमें से क्या आएगा? ब्राइट। नेक्स्ट है our parents keep us away from danger and we feel. Danger का आएगा अपोजिट इनमें से देखो safe, bright, toilet, built, clean. क्या आएगा? And we feel safe, and we feel safe. Houses take long to be dash dash but can be destroyed easily. Destroyed को अपोजिट आएगा क्या? बिल्ट। क्या आएगा? बिल्ट। घर बनाने में ज़्यादा टाइम लगता है लेकिन डिस्ट्रॉय होने में बहुत कम। ओके स्टूडेंट्स, आया समझ? ये बुक्स, ये क्वेश्चंस अपनी नोटबुक पे लिखना, ठीक है? Stay safe, stay home. Okay, अल्लाह हाफ़िज़।